Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं जो हमारी एट्थ क्लास की maths की बुक है, उसमें जो chapter-1 है Square and square root, उसकी मैंने आपको worksheet-1 स्टार्ट करवा रखी है। इसमें अब हम इसका क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। मैं एक चीज़ और आपको बता दूं कि जो भी मैं वीडियो डाल रही हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन क्या होता है, जहाँ वीडियो, जैसे अगर ऊपर वीडियो चल रही है तो उसका जहाँ नेम लिखा होता है, ठीक है, उसको उसका डिस्क्रिप्शन बोलते हैं। तो वहाँ पर आप अगर वहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ साइड में एक छोटा सा ऐसे ट्रायंगल सा बना होता है, अगर आप मोबाइल पे यूज़ कर रहे होंगे तो ठीक है, अगर आप उसको ऑन करोगे तो वहाँ नीचे उसका डिस्क्रिप्शन आ जाएगा और वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा और वहाँ पर आपको ये सारी वीडियो आपको वहीं पर मिल जाएंगी, जो chapter-1 से रिलेटेड है वो सारी वहीं मिल जाएंगी और अकॉर्डिंग टू लेक्चर होंगी वो, lecture-1 lecture-2, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर हम अपना क्वेश्चन 2 स्टार्ट करते हैं। इसमें देखो क्या है, which of the following numbers are perfect square of even numbers. अब आपको यहाँ देखो क्वेश्चन में आपको कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, 121, 225, 784, 841, 576, 6561। अब हमें इसमें से करना क्या है, which of the following numbers are perfect square. अब आपको इनको देखना है और इनमें से देख के बताना है कि कौन से परफेक्ट Square हैं। और एक और चीज़ साथ में देखनी है, perfect square of even number, कौन से इवन नंबर के परफेक्ट Square हैं, ठीक है। अब आपको मैं यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ बता देती हूँ, देखो, और बहुत ज़्यादा ध्यान से इसको आपको सुनना है। यहाँ एक अलग पेपर पे करवा देती हूँ मैं आपको। आप यहाँ देखें, मैं आपको एक प्रॉपर्टी करा रही हूँ जो आपकी बुक में फैक्ट्स से लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखूंगी इवन नंबर्स लिखूंगी और यहाँ पर मैं ओड नंबर्स लिखूंगी, ठीक है। इवन नंबर कौन से होते हैं, जो हमारे 2 की टेबल में आते हैं, ठीक है। तो 2 की टेबल में कौन से आएंगे, 2, 4, 6, 8, 10 एंड अप टू सो ऑन। कभी खत्म तो होते नहीं है, कहीं तक चले जाओ, ठीक है। और ओड कौन से होते हैं कि हमारे इनके अलावा जो रह जाएंगे, ठीक है। 2 यहाँ आ गया तो 1 कहीं नहीं आया था तो 1 हमारा ओड है। 2 यहाँ आया तो 3 इधर लिखना है, 4 यहाँ आया तो 5 इधर, 6 तो यहाँ 7, 9, 11, ठीक है, and up to so on, ठीक है। इवन नंबर इधर लिखे, ओड नंबर इधर लिखे। अब आप इवन नंबर का Square करो, मीन्स मुझे 2 का Square, आप जब भी Square लिखें तो ये थोड़ा सा छोटा लिखें, ठीक है। 2 का Square करना है, 2 का Square कितना होता है, 2 टू ज़ार फोर, 4 का Square कितना होगा, 4 4 आर सिक्सटीन, 6 Square कितना होगा, 6 6 आर थर्टी सिक्स, 8 का Square कितना होता है, 64। जैसे, और आप यहाँ देखिए कि आपको ना स्क्वायर्स लर्न करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आप क्वेश्चन करते हो, मीन्स इनका ऐसे कोई रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे आप क्वेश्चन करते जाओगे ना तो आपको आ, ये मीन्स अपने आप से याद हो जाएंगे।
एट का Square करेंगे eight eight are sixty four, ten का Square कितना होगा वन हंड्रेड। ठीक है, अब यहाँ देखो वन का Square करेंगे कितना आएगा one, one multiply one, one आएगा। थ्री का Square करेंगे कितना आएगा three three jar nine, five का square five five jar twenty five, seven seven jar forty nine, nine nine jar eighty one, eleven का Square कितना होता है वन ट्वेंटी वन। ठीक है, मैंने लिख दिया यहाँ पर। अब आप यहाँ एक चीज़ ऑब्जर्व करो, जो इवन नंबर थे जब हमने उनका Square किया तो जो आंसर आए वो भी सारे कैसे आए हैं, इवन ही आए हैं। मीन्स जब आप किसी इवन नंबर का Square करोगे तो जो आंसर आएगा वो भी कैसा आएगा, इवन नंबर ही आएगा। ठीक है, और जब आप कोई ओड नंबर लोगे, ठीक है, जब आप ओड नंबर कोई लेते हो जैसे one three five seven nine eleven, जब आप इनका Square करते हो तो जो आंसर आता है one nine twenty five forty nine, वो भी क्या आता है, ओड नंबर ही आता है। ठीक है, तो आपको यहाँ से एक प्रॉपर्टी पता चल गई है कि इवन नंबर का Square क्या होता है इवन, और ओड नंबर का Square क्या होता है ओड। ठीक है, ये आपकी बुक में जो फैक्ट्स हैं उनमें ही लिखा हुआ है। तो इवन नंबर का Square करोगे तो इवन आएगा और ओड नंबर का Square करोगे तो ओड आएगा। अब आपका ये जो क्वेश्चन है ये इसी पर डिपेंड है। ठीक है, अब इन्होंने बोला है which of the following numbers are perfect square of even number. अब हमने तो सीखा है squares of even numbers are always even. ठीक है, कि जब आप जो Square करते हो पर स्क्वायर्स ऑफ इवन नंबर, जैसे टू है, टू का Square करोगे तो वो फोर आएगा, ये भी इवन है और ये भी इवन है। तो अब आप यहाँ से देख लो, चलो ठीक है, मैं आपको यहाँ टेबल में दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखो जो वन ट्वेंटी वन है, ये देखो one twenty one perfect square है, टू ट्वेंटी फाइव ये रहा, टू ट्वेंटी फाइव भी परफेक्ट Square है, सेवन एट्टी फोर, ये सारे ही परफेक्ट Square तो दिए हुए हैं हमें। ठीक है, सिर्फ हमें इसमें ये चेक करना है which of the following number are perfect square of even number, कि इवन नंबर के परफेक्ट Square कौन से हैं। अब मैं यहाँ पर लिख देती हूँ वन ट्वेंटी वन है, लास्ट डिजिट चेक करो, लास्ट डिजिट से हमें पता चल जाता है कि कोई नंबर इवन है या ओड है। लास्ट डिजिट अगर टू की टेबल का है तो, तो वो इवन होगा, और अगर one three seven five nine है तो वो क्या होगा, ओड। अब ये इसमें तो वन आया लास्ट में तो ओड नंबर है, इसमें लास्ट में फाइव आए तो ओड है, इसमें लास्ट में फोर आया, फोर कैसा है, टू की टेबल का नंबर है, ठीक है, तो ये कैसा है, इवन। इसमें वन आया, ये ओड है, ठीक है, यहाँ पर लास्ट में सिक्स आया तो ये क्या है, इवन है, यहाँ पर लास्ट में क्या है, वन आया तो ये कैसा है, ओड है। ठीक है, तो हो गया हमारा क्लियर। अब इसमें से हमारा आंसर क्या हो जाना चाहिए, ठीक है, आंसर क्या हो जाना चाहिए यहाँ पर आपका, इवन कौन कौन से हैं, सेवन एट्टी फोर, ठीक है, और यहाँ से फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, ठीक है, तो ये हमारे आंसर आ जाएंगे। आपको ज़्यादा अच्छे से और लिख के दिखाना तो आप ऐसे कर सकते हो सेवन एट्टी फोर, ठीक है, ये आपका किसका Square होता है, तो मैंने आपको बोला कि आपको लर्न तो करने ही पड़ेंगे, तो यहाँ पे यहाँ से देख लो सेवन एट्टी फोर किसका होता है, ट्वेंटी एट का Square.
ठीक है, तो अब यहाँ यहाँ से आपको पता चल गया क्योंकि ये इवन नंबर का Square इवन आया और फाइव सेवेंटी सिक्स किसका होता है, ट्वेंटी फोर का। ठीक है, ट्वेंटी फोर मैं आपको दिखा भी देती हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर का Square कितना होता है, फाइव सेवेंटी सिक्स। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन नंबर टू है। ठीक है, आपको मैं वैसे वीडियो में आपको एक या दो ही क्वेश्चन कराऊंगी, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूंगी क्योंकि फिर उससे बच्चे बोर हो जाते हैं। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.